हाँ दोस्तों नमस्कार, मैं Dr. Sunil Bijhla आप सबको अपने YouTube channel ATULYA ACADEMY पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। मित्रों, जैसा कि पेड कोर्स जितने बच्चे ले रहे हैं और ले चुके हैं, उनके लिए मैंने वादा किया था कि हर टॉपिक पर आपको तीस क्वेश्चन कम से कम, पचास क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा हर टॉपिक पे दूँगा। तो अब तक पेड क्लास में संधि तक आप सब पढ़ चुके हो और आज भाषा की उत्पत्ति चूँकि आपका पहला टॉपिक था पेड क्लास में, उन सभी पेड क्लास के बच्चों के लिए और खुले तौर पर यूट्यूब चैनल पर सभी बच्चों के लिए, और चाहे वो टीजीटी पीजीटी के हों या भाषा की उत्पत्ति, चाहे यूपीएससी की बात हो या फिर कहीं भी भाषा की उत्पत्ति पर आधारित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं और महत्वपूर्ण बन सकते हैं, और अब तक जो प्रश्न पूछे जा चुके हैं, इन सभी प्रश्नों का तीस प्रश्नों के माध्यम से आपके सामने ला रहा हूं। मित्रों चलिए शुरुआत करते हैं और पेड क्लास के बच्चे वहाँ पर जाकर तो आप लोग यहाँ पर आकर तुरंत जो है इसको सॉल्व करें। और चूँकि मैं इसका आंसर और प्रश्न दोनों बताते हुए चल रहा हूँ, अगर आप लोगों को मेरी पेड क्लास के बाद ये सारे प्रश्न बताने में कोई दिक्कत नहीं हुई तो जाहिर सी बात है कि हमारा पढ़ाना सफल हो रहा है। तो आप जितने लोग हो सबके सब यूट्यूब चैनल पर आकर इसको देख लें। चलिए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। और हाँ, जितने नए लोग हुए जो आ रहे हैं वो सब ATULYA ACADEMY by Dr. Sunil Bijhla mobile app को डाउनलोड कर लें। वहाँ पर paid class TGT PGT NET JRF लेखपाल पुलिस दारोगा सभी के लिए आ रही है। अतः आप सब वहाँ जाकर जरूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर में। और बढ़ते हैं आपको आज इस श्रृंखला की तरफ, तीस प्रश्नों की श्रृंखला जो कि चल रही है। चलिए प्रश्न नंबर एक, हिंदी किस भाषा का शब्द है? पहला ही प्रश्न आया कि हिंदी किस भाषा का शब्द है। ऑप्शन ए अरबी, ऑप्शन बी फारसी, ऑप्शन सी तुर्की और ऑप्शन डी हिंदी। तो यहाँ पर आप लोग बिल्कुल सही आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी दीजिए, तुरंत तुरंत, अब विलंब नहीं होना चाहिए। हिंदी किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन बी फारसी भाषा का शब्द है, बिल्कुल सही उत्तर है यही। और अब चलते हैं इसी के साथ प्रश्न नंबर दो पर, हिंदी की आदि जननी किसे कहते हैं? ध्यान दें, हिंदी की आदि जननी किसे कहते हैं? Option A Prakrit, option B Pali, option C अपभ्रंश या ऑप्शन डी संस्कृत। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर है आप लोगों का। देखते हैं क्या आता है, जल्दी जल्दी आप कमेंट करें। जी बिल्कुल सही उत्तर होगा दूसरे का डी संस्कृत हिंदी की आदि जननी है। प्रश्न नंबर तीन, भारत देश की प्रथम देशी भाषा किसे कहते हैं? भारत देश की प्रथम देशी भाषा किसे कहते हैं? Option A Prakrit, option B Sanskrit, option C Pali और ऑप्शन डी उत्तर संस्कृत। तो जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा, जल्दी लिखें। जी बी बिल्कुल, और प्रश्न नंबर तीन का सी पाली।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। प्रश्न नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। मलेच्छों की भाषा किसे कहा गया है? मलेच्छों की भाषा किसे कहा गया है? ऑप्शन ए प्राकृत को, ऑप्शन बी अपभ्रंश को, ऑप्शन सी पाली को, ऑप्शन डी द्रविड़ को। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर आप लगा रहे हैं। ऑप्शन ए प्राकृत को मलेच्छों की भाषा कहा गया है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। बौद्धों एवं जैनों की भाषा क्या कहलाती है या क्या थी? ऑप्शन ए पाली व प्राकृत थी, ऑप्शन बी संस्कृत या प्राकृत थी, ऑप्शन सी हिंदी या अपभ्रंश थी, ऑप्शन डी अपभ्रंश व पाली थी। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर इसका क्या होगा, जल्दी कमेंट करेंगे। ऑप्शन ए पाली व प्राकृत बौद्धों एवं जैनों की भाषा थी। बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है। चलिए प्रश्न नंबर छह की तरफ बढ़ते हैं। हिंदी की कहानी, सॉरी, हिंदी की कितनी उपभाषा प्राप्त होती है? हिंदी की कितनी उपभाषा प्राप्त होती है? ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी छह, ऑप्शन सी पांच और ऑप्शन डी नौ। तो जाहिर सी बात है आप उपभाषा की बात कर रहे हैं, जल्दी से कमेंट करिएगा। छह का ऑप्शन सी सही होगा, बिल्कुल सही उत्तर है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली नहीं आती? जी हां, पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली नहीं आती? Option A Bangru, option B Brajbhasha, option C Awadhi या ऑप्शन डी हिंदी। बिल्कुल सही उत्तर इसका क्या होगा, जल्दी से करें। पश्चिमी हिंदी में क्या नहीं आता? जी हां, ऑप्शन सी अवधी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती। ये बिल्कुल सही है क्योंकि यह पूर्वी हिंदी का हिस्सा है। प्रश्न नंबर आठ, राजस्थानी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है? राजस्थानी हिंदी किस अपभ्रंश से निकली है? ऑप्शन ए शौरसेनी अपभ्रंश, ऑप्शन बी ब्राचड़ अपभ्रंश, ऑप्शन सी खस अपभ्रंश और ऑप्शन डी पैसाची अपभ्रंश। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर होगा आप लोगों का क्या? ऑप्शन ए शौरसेनी अपभ्रंश। जल्दी जल्दी कमेंट करते रहें जिससे कि बेहतर समझ पैदा हो सके और आप इसको कर सके। भले आप यूट्यूब पर डाउनलोड होने के बाद कर रहे हैं, क्योंकि आपको कमेंट इसलिए करना है क्योंकि आपको अपनी परख करनी है। मैं देखता हूं बहुत सारे बच्चे इसको देखते हैं, लाइक कर देते हैं, कमेंट कर देते हैं कि thank you so much sir, बहुत अच्छा था, लेकिन वो इन प्रश्नों का उत्तर स्वयं नहीं लिखते। उनको लगता है लिखना क्या है, अभी तो बताओगे ही और हमें आता ही है लिखना क्या। नहीं नहीं नहीं, आप लिखो, आप लिखोगे तो ये मजबूत होगा, क्योंकि जो चीज कहते ना लोग कहते हैं कि आ गई, उसमें दो चीज छुपा है, आए और गई, तो आई और गई चली भी जाती, इसलिए ऐसा ना सोचें, तुरंत लिखेंगे। तो चलिए प्रश्न नंबर आठ का ए शौरसेनी अपभ्रंश बिल्कुल सही उत्तर होगा। पर बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। कुमाऊनी किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? कुमाऊनी किस भाषा उपभाषा के अंतर्गत आती है? ऑप्शन ए पश्चिमी हिंदी, ऑप्शन बी पहाड़ी हिंदी, ऑप्शन सी पूर्वी हिंदी या ऑप्शन डी बिहारी हिंदी। जाहिर सी बात है ऑप्शन बी पहाड़ी हिंदी। क्वेश्चन नंबर नौ का बिल्कुल बी ऑप्शन सही होगा। प्रश्न नंबर दस, हिंदी कौन सी भाषा है? ऑप्शन ए राष्ट्रभाषा, ऑप्शन बी राज्य भाषा, ऑप्शन सी राजभाषा या फिर डी अमानक भाषा। बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा? जी आप जल्दी लिखिएगा। ऑप्शन 10 का सी बिल्कुल सही होगा, यानी प्रश्न नंबर 10 का सी राजभाषा हिंदी है। और प्रश्न नंबर 11, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो जाहिर सी बात है ऑप्शन ए वर्ण, ऑप्शन बी ध्वनि, ऑप्शन सी शब्द और ऑप्शन डी पद। जाहिर सी बात है प्रश्न नंबर 11 का ऑप्शन कौन सा सही होगा? जल्दी करेंगे, फटाफट आप लिखें। ऑप्शन बी ध्वनि बिल्कुल सही उत्तर होगा। जी हां, प्रश्न नंबर 12, बिहारी हिंदी में कौन सम्मिलित नहीं है? बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बिहारी हिंदी में प्रश्न नंबर 12 में बिहारी हिंदी में कौन सम्मिलित नहीं है? Option A Maithili, option B Magahi, option C Bhojpuri या ऑप्शन डी मेवाती। बिल्कुल सही है, क्योंकि मगही, मैथिली और भोजपुरी बिहारी हिंदी में सम्मिलित हैं। ऑप्शन डी मेवाती राजस्थानी हिंदी की एक बोली है, अतः यही ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर, भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं वर्णित हैं? जी हां, भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं सम्मिलित की गई हैं, कितनी भाषाएं वर्णित हैं? ऑप्शन ए 19 या ऑप्शन बी 18, ऑप्शन सी 22 या ऑप्शन डी 17 भाषाएं सम्मिलित हैं। जी हां, बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है आप लोगों का। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर होगा और ऑप्शन सी 22 भाषाएं संविधान में वर्णित हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ बढ़ते हैं। संविधान में वर्णित भाषाओं में एक बोली कौन सी है? ध्यान दें, संविधान में वर्णित भाषाओं में एक बोली कौन सी है? ऑप्शन ए बोडो है क्या, ऑप्शन बी मैथिली है क्या, ऑप्शन सी डोंगरी है क्या या ऑप्शन डी सिंधी है क्या? तो जाहिर सी बात है ऑप्शन बी मैथिली बोली होते हुए भी भाषा का दर्जा प्राप्त की है। बिल्कुल सही उत्तर होगा 14 का बी। आइए क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, भाषा का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में वर्णित है? ध्यान दें, भाषा का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में वर्णित है? अनुसूची 5 ऑप्शन ए, ऑप्शन बी अनुसूची 6, ऑप्शन सी अनुसूची 9 या ऑप्शन डी अनुसूची 8। बिल्कुल जी हां, आप सही सुन रहे हैं, 15 का ऑप्शन डी अनुसूची 8 में भाषा का उल्लेख संविधान में किया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 16 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में नहीं लिखी गई जा, लिखी जाती? कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में नहीं लिखी जाती? Option A Marathi, option B Nepali, option C Dravid या ऑप्शन डी हिंदी। जाहिर सी बात है आप लोगों के दिमाग में प्रश्न के उत्तर आ गए होंगे, जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए, धड़ाधड़ दीजिए। और जी बिल्कुल 16 का सी बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है, द्रविड़। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर 17, पूर्वी राजस्थानी किसे कहते हैं?
ध्यान दें, पूर्वी राजस्थानी किसे कहते हैं? ऑप्शन ए मेवाती को, ऑप्शन बी जयपुरी को, ऑप्शन सी मारवाड़ी को या ऑप्शन डी मालवी को। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर आपका निकल कर आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर निकल करके आ रहा है। क्या आ रहा है? ऑप्शन बी जयपुरी, बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है। सत्रह का बी जयपुरी को पूर्वी राजस्थानी कहते हैं, जबकि मेवाती को उत्तरी राजस्थानी, मारवाड़ी को पश्चिमी राजस्थानी और मालवी को दक्षिणी राजस्थानी कहा जाता है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ। सौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत कौन सी भाषा वर्णित नहीं है? ध्यान दें, सौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत कौन सी भाषा वर्णित नहीं है? ऑप्शन ए पश्चिमी Hindi, option B Rajasthani Hindi, option C Gujarati या ऑप्शन डी पंजाबी। तो जाहिर सी बात है पंजाबी बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि ये पैसाची अपभ्रंश के अंतर्गत आता है। तो प्रश्न नंबर अट्ठारह का डी पंजाबी निश्चित तौर पर सही उत्तर है, जो कि सौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत नहीं आता। प्रश्न नंबर उन्नीस, उपनिषदों की संख्या कितनी थी? ध्यान दें, उपनिषदों की संख्या कितनी थी? Option A 108, option B 105, option C 109 या फिर ऑप्शन डी 102। तो जाहिर सी बात है आप लोगों का सही आंसर क्या आ रहा होगा, जल्दी जल्दी करें। ऑप्शन ए 108 बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर बीस, वेदों को एक शब्द में क्या कहा जाता है? ध्यान दें, वेदों को एक शब्द में क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए जय संहिता या ऑप्शन बी प्रेम संहिता या सी संहिता या डी जय जय संहिता। तो जाहिर सी बात है, अब देखिए आप लोग क्या आंसर देते हैं, जल्दी जल्दी दीजिएगा। बहुत अच्छी बात है, जी जी बिल्कुल सही। प्रश्न नंबर बीस का सी संहिता सही उत्तर होगा। जी हाँ बिल्कुल सही उत्तर है बीस का सी संहिता। और अब बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस की तरफ। भाषा के कितने स्वरूप होते हैं? ध्यान दें, भाषा के कितने स्वरूप होते हैं? जाहिर सी बात है ऑप्शन ए तीन या ऑप्शन बी चार या ऑप्शन सी पांच या ऑप्शन डी सिक्स या छह। बिल्कुल प्रश्न के ध्यान को समझेंगे कि भाषा के कितने स्वरूप होते हैं, तो निश्चित तौर पर भाषा के चार स्वरूप होते हैं। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस पर आइए। प्रश्न नंबर बाईस, अवेस्ता ग्रंथ किसके समकक्षी माना जाता है? ध्यान दें, अवेस्ता जो कि ईरान का एक ग्रंथ है उसकी बात कर रहा है। अवेस्ता ग्रंथ किसके समकक्षी माना जाता है? ऑप्शन ए ऋग्वेद के, या ऑप्शन बी सामवेद के, या ऑप्शन सी अथर्ववेद के, या ऑप्शन डी यजुर्वेद के। बिल्कुल सही उत्तर आना चाहिए। जी हाँ, बाईस का कौन सा विकल्प सही होगा? जल्दी जल्दी आप टाइप करें और तुरंत सेंड करें। जी हाँ बिल्कुल एकदम सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस का ए ऋग्वेद बिल्कुल अवेस्ता का समकालीन ग्रंथ था। जी हाँ ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर तेईस, भाषा शब्द किस धातु से बना है? बिल्कुल देखें, संस्कृत के किस धातु से भाषा शब्द का उद्भव हुआ? ऑप्शन ए भष, ऑप्शन बी भाषा, ऑप्शन सी भाष या ऑप्शन डी भाषो। बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? जी बिल्कुल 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 सही कर रहे हैं, बिल्कुल तेईस का सी होगा। जी हाँ, आइए क्वेश्चन नंबर चौबीस पे चलते हैं। भाषा के रूप कितने होते हैं? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार या ऑप्शन डी पांच। बिल्कुल तीन होते हैं, बिल्कुल बिल्कुल चौबीस का बी तीन होते हैं, लिखित, मौखिक और सांकेतिक। बिल्कुल सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे चलते हैं। पच्चीस क्वेश्चन कहता है संस्कृत भाषा का समय कब से प्रारंभ माना जाता है? बिल्कुल संस्कृत भाषा का समय कब से प्रारंभ माना जाता है? ऑप्शन या विकल्प ए पंद्रह सौ ईसा पूर्व, विकल्प बी एक हजार ईसा पूर्व और सी बारह सौ ईसा पूर्व या डी सत्रह सौ ईसा पूर्व। बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा? आप बिल्कुल करें, जल्दी करें। ऑप्शन ए पंद्रह सौ ईसा पूर्व से संस्कृत की प्रारंभिक अवस्था मानी गई है। जी हां, प्रश्न नंबर छब्बीस की तरफ बढ़ें। भाषा के किस रूप को जैन धर्मियों ने अपनाया? भाषा के किस रूप को जैन धर्मियों ने अपनाया? Option A Pali, option B Sanskrit, option C अपभ्रंश या ऑप्शन डी प्राकृत को अपनाया था। जी हाँ बिल्कुल, आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा जल्दी करें। जी छब्बीस का प्रश्न नंबर छब्बीस का ऑप्शन डी प्राकृत को जैनों ने अपनाया था, बिल्कुल सही उत्तर होगा। जी हाँ बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे चलते हैं। राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ? कुछ प्रश्न ध्यान दें, राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छप्पन में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौवन में या ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचपन में या ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन में। जी बिल्कुल सही उत्तर इसका क्या होगा आप सब जान गए होंगे। जी बिल्कुल बिल्कुल जल्दी जल्दी लिखें। जी एकदम सही उन्नीस सौ पचपन, सी ऑप्शन सही, गुड, बहुत अच्छी बात है। तो सत्ताईस का सी उन्नीस सौ पचपन। जी अट्ठाईस में आ जाएं। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, बिहारी हिंदी किस अपभ्रंश के अंतर्गत आती है? ध्यान दें, बिहारी हिंदी किस अपभ्रंश के अंतर्गत आती है? ऑप्शन ए शौरसेनी अपभ्रंश, ऑप्शन बी अर्ध मागधी अपभ्रंश, ऑप्शन सी मागधी अपभ्रंश या ऑप्शन डी ब्राचड़ अपभ्रंश। तो देखें ऑप्शन सी आपका सही होना चाहिए। जी बिल्कुल सही उत्तर, जी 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 बिल्कुल सही। और ये रहा अट्ठाईस का सी मागधी उत्तर सही होगा। जी हाँ, उनतीस पे चलें। पंजाबी किस अपभ्रंश से निकली है? यानी पंजाबी भाषा किस अपभ्रंश से निकली है? और प्रश्न नंबर उनतीस में चल रहे हैं, पंजाबी किस अपभ्रंश से निकली है? ऑप्शन ए ब्राचड़ अपभ्रंश, ऑप्शन बी पैसाची अपभ्रंश, ऑप्शन सी खस अपभ्रंश या आप कह सकते हैं कि डी कोई नहीं। तो जाहिर सी बात है पंजाबी निकली थी। ऑप्शन बी पैसाची अपभ्रंश बिल्कुल सही उत्तर होगा। आप सबने ये विकल्प दिया भी है। जी हाँ, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी उन्नति है आप सबकी। आइए क्वेश्चन नंबर तीस पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी भाषा मागधी अपभ्रंश से नहीं निकली है? ध्यान दें, निम्न में से कौन सी भाषा मागधी अपभ्रंश से नहीं निकली है? आप देखें option A Odia, option B Asamiya, option C Bangla और ऑप्शन डी लहदा। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर आपका आना चाहिए। तीस का डी और अंतिम प्रश्न है, तीस का डी, बिल्कुल डी ऑप्शन लहदा बिल्कुल सही आंसर होगा। चूंकि लहदा आप जानते हैं कि पैसाची अपभ्रंश की हिस्सा है, मागधी अपभ्रंश के नहीं। तो बस ये मित्रों, ये तीस प्रश्न आपके हो चुके हैं। अगर आप लोग अभी भी मेरा ऐप डाउनलोड नहीं किया है ATULYA ACADEMY BY Dr. Sunil Bijhla, तो अवश्य जाकर प्ले स्टोर में इसको डाउनलोड कर लीजिए। और पेड क्लासें अगर आपको पढ़नी है, बहुत कम पैसे में, बहुत कम रियायत में मैंने बच्चों को दिया है, बहुत कम पैसा उस पर लगाया है, जबकि मेरी वास्तविक फीस का जो देखा जाए तो उसका मुझे लगता है सत्तर परसेंट आप कर दिया है। और आप लोग उसको जरूर लें, चूंकि इतनी वैज्ञानिकता, इतनी सटीकता और इतने तार्किक ढंग से आपको क्लासें सब जगह हिंदी की मिल जाएंगी, परंतु यहां आने के बाद आपको कभी निराश नहीं होना पड़ेगा। मित्रों, पेड क्लास के बच्चों के लिए ये टेस्ट तो था ही। हमारे यूट्यूब चैनल पर जितने भी अपने स्वजन आते हैं उनको जिस भी हिंदी की कोई भी जरूरत हो यहां अवश्य पूरी की जाएगी। चलिए, आप लोगों को क्या चाहिए और कैसे चाहिए, क्या आनंद आ रहा है, इसको जरूर लिख दिया करें। बार बार मैं जब ये निवेदन करता हूं, कभी नहीं कहा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बस कहता हूं शेयर करें और डाउनलोड करें। केवल एक ही निवेदन इसलिए करता हूं क्योंकि जब आप लिख देते हो ना तो दिल गदगद हो जाता है। तो प्लीज दिल गदगद करने के लिए जरूर लिखें। चलिए चलते हैं फिर। आप सबका दिन शुभ हो, रात्रि मंगलमय हो।